नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सबको manmohi vlogs में। मैं manoj kumar mukhiya। दोस्तों आज इस वीडियो में बात करेंगे कि बिना पढ़े लिखे लोग क्या crotia में आ सकता है, इसी टॉपिक पे बताएंगे। और यहाँ आ, कैसे लोग काम पे जाते हैं जिनके पास यहाँ का भाषा नहीं आता है और कैसे बॉस कोऑपरेट करते हैं, इस सारे डिटेल इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो उससे पहले अगर आप इस वीडियो पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन दबा दीजिए, क्योंकि इस चैनल पे crotia का छोटा से बड़ा जो भी अपडेट होता है वो सारे लेके आते हैं। बहुत सारे दोस्तों का कमेंट था कि क्या मैं पढ़ा लिखा नहीं हूँ, crotia में आ सकता हूँ, काम कर सकता हूँ, कमा सकता हूँ। तो इसका रिप्लाई सीधा सीधी है कि हाँ, आ सकते हैं, कमा सकते हैं। और आप सबको बता दें कि मेरे साथ ही एक बिना पढ़े लिखे मैं ही अप्लाई करवाया था, आया हुआ है और वो कंस्ट्रक्शन हेल्पर में काम करता है, मेरे साथ में ही करता है और अभी अच्छा खासा पैसा कमा रहा है, नौ सौ यूरो महीने का कमा रहा है। हल्का फुल्का दिक्कत यहाँ होता है, कभी बैंक वगैरह में काम लगा, कहीं आ, मार्केट में गए तो वहाँ पे दिक्कत होता है, यहाँ का भी भाषा नहीं रहता है और इंग्लिश भी नहीं रहता है, तो थोड़ा दिक्कत होता है। बट हम हैं उनके साथ में तो कोई दिक्कत नहीं होता है और अच्छा खासा पैसा कमा रहा है। लिखे नहीं है तो एक चीज़ आपके पास होना ज़रूरी है, यहाँ आपके पास किसी भी फैकल्टी में प्रोफेशनल जॉब आपके पास होना चाहिए, यानी कि हाथ में सीप होना चाहिए। इसके बाद अगर आप पढ़े लिखे नहीं हैं और आपका इंग्लिश नहीं आता है तो भी कोई दिक्कत नहीं है, आके यहाँ कमा सकते हैं और आपका वीज़ा लग जाएगा। यहाँ एजुकेशन का कोई माने मतलब नहीं रखता है, क्योंकि यहाँ का जो भाषा है वो अलग है और आप यहाँ का भाषा नहीं जानते हैं, ना पढ़ाई होता है, तो डायरेक्ट आ सकते हैं और आने के बाद यहाँ काम वगैरह कीजिएगा तो आपको धीरे धीरे सीखिएगा और सारा चीज़ हो जाएगा। तो दोस्त अब आपको बता दें कि यहाँ पे पहले भी वीडियो में बताया है कि इंग्लिश बहुत ही कम बोलते हैं, तो अब काम में कैसे बॉस कोऑपरेट करता है आप लोग बता दें कि हम लोग का भी आ, वही हाल है। जैसे कि कोई भी काम करना पड़ता है तो बॉस को इंग्लिश बोलना ही नहीं आता है और यहाँ अक्सर लोग इंग्लिश नहीं बोलता है, तो वो लोग करते क्या है, मोबाइल में ट्रांसलेट करके बताता है और हम लोग काम करते हैं। तो यही सब है crotia में। आप नहीं पढ़े लिखे हैं तो भी आ सकते हैं और अच्छा खासा पैसा कमा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है और crotia का वीज़ा आपका मिल जाएगा। तो दोस्त ये वीडियो आप सबको कैसा लगा लाइक कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.